So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, INDIAN COAST GUARD ने फाइनली अपना जो नोटिफिकेशन है वो शेयर कर दिया है, यानी आउट कर दिया है। और जो कैंडिडेट इसका इंतज़ार कर रहे थे वो फ्रेंड्स, इंतज़ार आपका ख़त्म हुआ और INDIAN COAST GUARD ने इसका नोटिफिकेशन भी आउट कर दिया है, ठीक है। तो इस बार क्या हुआ है, इस बार कुछ चेंज हुआ है। नाविक जो यांत्रिक रहता है उसकी वैकेंसी इसमें नहीं ऐड करी गई है। क्या उसकी वैकेंसी अलग से निकाली जाएगी, तो इसके बारे में वीडियो के अंत तक मैं आपको पता चल जाएगा। वीडियो के अंत तक जरूर देखना, ठीक है। और सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं बता देता हूँ, मेरा एक टेलीग्राम ग्रुप है, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है। उससे आपको क्या फ़ायदा रहेगा अगर आप ज्वाइन करेंगे। देखो, सबसे पहले मैं अपडेट जो होता है वो अपने टेलीग्राम ग्रुप पर दे देता हूँ, तो आप लोगों को वीडियोज़ आने से पहले आपको पता चल जाता है। छोटी मोटी जो अपडेट रहती है वो मैं डायरेक्ट से टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर करता हूँ, तो आप लोग जल्दी से जाइए, फॉलो उसे भी फॉलो कर लीजिए जाके, ठीक है। तो इस बार NAVIK GD और NAVIK DV की वैकेंसी इसमें आई हुई है और ये जो फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा आपका वो छः फरवरी से हो जाएगा और सोलह फरवरी यानी दस दिन तक आपका फॉर्म रहेगा भरने के लिए एलिजिबल। उसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर जाके आप भर सकते हैं या तो सरकारी रिजल्ट पर ज-, कोई भी जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म रहता है उससे आप भर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात कर लेते हैं। एलिजिबिलिटी कंडीशन, क्योंकि हर वीडियो में मैं यही बताता हूँ कि कोई भी वैकेंसी हो तो सबसे पहले एलिजिबिलिटी कंडीशन, यानी कि उसके लिए कौन सी योग्यता है आपके पास, कौन सी नहीं है। देखो, ये सबसे पहले जो फॉर्म है वो आपका ऑनलाइन भरा जाएगा। अगर जो कैंडिडेट पहली बार भरेगा तो भाई वो तो कन्फ्यूजन में रहेगा कि सर ऑनलाइन भरें या ऑफलाइन भर सकते हैं। तो मैं बता देता हूँ कि ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। एंड NAVIK DV और NAVIK GD, यानी कि दोनों की जो कंडीशन है, एलिजिबिलिटी कंडीशन, यानी कि जिसे हम बोलते हैं शैक्षणिक योग्यता है, ठीक है, वो एजुकेशन क्वालिफिकेशन वो अलग-अलग है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें जनरल ड्यूटी की बात कर लेते हैं, नाविक जनरल ड्यूटी के लिए यहाँ पे टेंथ प्लस होना, टेन प्लस टू होना आपके पास अनिवार्य होना चाहिए। अगर आपके पास टेन प्लस टू है, यानी कि टेंथ भी हो और ट्वेल्थ भी हो, यानी कि सीधी सीधी बात यह है कि आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, ठीक है, तभी आप NAVIK GD के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आप अदरवाइज़ किसी भी बोर्ड से हो चल जाएगा। उसके बाद नाविक, अ, DV की बात करते हैं तो इसमें सिर्फ टेंथ, अगर आप, आप पास टेंथ हैं तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हो जाएँगे, ठीक है। उसके बाद जो एज है वो 18 ईयर से लेकर और 22 ईयर तक इसमें एज मांगी गई है, और जो कि INDIAN COAST GUARD रखता है। और जो एज है वो आपकी 1 सितंबर 2001 से लेकर और 31 अगस्त 2005 के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। 1 सितंबर 2001 से लेकर और 31 अगस्त 2005 के बीच में होनी चाहिए आपकी एज, नाविक GD हो चाहे नाविक DV हो। और ये अगर हम बात कर लेते हैं अपर एज रिलैक्सन की तो सबसे पहले एससी और एसटी को पाँच साल का जो मिलता है वो मिलेगा और ओबीसी को तीन साल का मिलता है वो इसमें मिलेगा, ठीक है। इसमें कोई टेंशन नहीं है कि इसमें नहीं मिलेगा, क्योंकि एयरफोर्स में, नेवी में और आर्मी में नहीं मिलता है, लेकिन इसमें मिलेगा आपको। एस सी एस टी के लिए पाँच ईयर, ओबीसी के लिए तीन ईयर मिलने वाला है, ठीक है। देखो अब की बार क्या हुआ, अब की बार NavIC GD का और NavIC डीवी का तो वैकेंसी है, लेकिन यांत्रिक का वैकेंसी नहीं है। तो NavIC GD की वैकेंसी इसमें अगर जनरल के लिए बात करी जाए तो अठासी है और NavIC डीवी की बात करी जाए तो बारह वैकेंसी है। ईडब्ल्यूएस के लिए बाईस वैकेंसी है एंड NavIC डीवी के लिए यहाँ पे दो वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी की बात कर लेते हैं तो NavIC GD की बात करें तो दो सौ पच्चीस वैकेंसी है एंड अगर डीवी की बात करें तो तीस वैकेंसी है, ठीक है, तीस वैकेंसी। इसमें भी उन्होंने बीस वैकेंसी को कम कर दिया है, बीस वैकेंसी को कम कर दिया है, क्योंकि आपको पता है INDIAN COAST GUARD limited vacancy देता है एंड लिमिटेड सिलेक्शन लेता है, कोई भी इसमें अनफेयर नहीं रहता है, फेयर से सिलेक्शन लेता है आपका। अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इस लास्ट तक आप जाएंगे एंड आप सिलेक्ट भी होंगे, ठीक है। और इसमें दिया दिया रहता है कि इसमें जो वैकेंसी क्राइटेरिया रहता है वो टेंटेटिवली रहता है, यानी कि बढ़ा भी सकते हैं घटा भी सकते हैं, वो तो अकॉर्डिंग टू क्राउड के क्राउड के ऊपर जो निर्भर रहता है, क्राउड के ऊपर। अगर आपका क्राउड ज़्यादा है तो दस बीस वैकेंसी बढ़ा भी सकते हैं, उन्हें लगा कंपटीशन थोड़ा कम है तो वो वैकेंसी को कम भी कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करेंगे, वो अगली वीडियो में करने वाले हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर जो है आपका अगली वीडियो में आराम से आपको समझाएंगे, क्योंकि ये बड़ा पार्ट है, ठीक है। देखो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि नाविक यांत्रिक का जो post है वो क्यों हटा दिया गया है। फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूँ फिर से, हटाया कोई भी नहीं गया है post, post आपका रहेगा पर इसकी जो वैकेंसी है वो अलग से निकाली जाएगी, ठीक है। अगर उन्हें जब ज़रूरत पड़ेगी वो वैकेंसी निकाल देंगे आपकी। ऐसा नहीं है कि आपको आ, कि इसकी वैकेंसी बिल्कुल ख़त्म कर दी गई है, ऐसा कुछ नहीं है, ख़त्म नहीं करी गई है। इसका जो फॉर्म है वो अलग से भरवाया जाएगा आपको, ठीक है। क्योंकि जो देखो NavIC डीवी और जीडी का जो एग्ज़ाम रहता है लगभग में सेम रहता है, यानी कि NavIC डीवी का एग्ज़ाम जो रहता है वो NavIC GD भी देते हैं, ठीक है। NavIC GD के जो कैंडिडेट हैं वो भी देते हैं। एंड अगर बात करी जाए कि यांत्रिक वाला, यांत्रिक वाला क्या होता है, यांत्रिक वाले में आपको पता है आईटीआई पास जाते हैं तो उनका जो सिलेबस रहता है वो अलग रहता है। डीवी का तो सिलेबस रहता है लेकिन उनका जो उनका ट्रेड सिलेबस रहता है वो भी अलग रहता है। तो इसलिए शायद मैं, मुझे ये कन्फर्मेशन नहीं है, शायद मैं उन्होंने इसीलिए अलग किया हो कि ये कैंडिडेट अलग से पेपर देंगे और उसका फॉर्म अलग से निकालेंगे एंड उसका एग्ज़ाम अलग से कराएंगे। जाहिर सी बात है अगर भाई एग्ज़ाम मतलब फॉर्म अलग से भराया जाएगा तो एग्ज़ाम भी अलग से होगा, ठीक है। उसके बाद सिलेक्शन फर्स्ट में देखो, selection first, section first, sorry section first में साठ मार्क का आपका एग्ज़ाम होगा, जिसमें से समथिंग में आपको अगर देखी जाए तो पचपन मार्क्स तो लाने हैं, तभी तो फाइनल मेरिट लिस्ट में अपना अपनी जगह बना पाएंगे। अगर आपके पास पचपन मार्क्स नहीं है फ्रेंड्स तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है जनरल कैटेगरी के लिए। एस सी एस टी का तो सिलेक्शन पैंतालीस पे ही हो जाता है, ठीक है, पैंतालीस पे हो जाता है, पचपन पे नहीं पैंतालीस पे हो जाता है।
और सेक्शन अगर सेकंड की बात कर लेते हैं तो सेक्शन सेकंड में तो आपका सेक्शन फ़र्स्ट वाला भी जाता है, सेक्शन फ़र्स्ट के भी पचास साठ नंबर जाते हैं एंड उनका एक खुद से पचास नंबर भी होता है, जो जिसे बोलते हैं पच्चीस नंबर मैथ में, पच्चीस नंबर फिजिक्स में, ठीक है। एंड इसमें जो पासिंग मार्क क्राइटेरिया रहता है वो भी दिया जाता है। तो सबसे पहले पासिंग पासिंग मार्क क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं सेक्शन फ़र्स्ट के लिए, यानी कि डीवी के लिए। तो यहाँ पे अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैटेगरी के बंदों के लिए अगर तीस नंबर नहीं आ रहे हैं आपके, किसमें, सेक्शन फ़र्स्ट में, अगर आपके मान लीजिए कि उनतीस नंबर आ रहे हैं तो आप उसकी जो कट ऑफ रहेगी उसे पार नहीं कर पाएंगे, यानी कि आपका आगे का सिस्टम नहीं होगा, फिजिकल नहीं होगा, बेशक भी आप कुछ भी कर रहे हैं। एंड की बात करें उसके बाद सत्ताईस नंबर एस सी एस टी के लिए कम से कम आपको साठ में से सत्ताईस नंबर तो लाने ही लाने हैं। अगर नहीं ला पाते हैं तो फ्रेंड्स आगे के लिए आप एलिजिबल नहीं है, फेल हो जाएंगे, आपको दिक्कत होगा, आगे नहीं बढ़ेंगे आप, ठीक है। अब डी बी के जी डी की बात कर लेते हैं तो जी डी में कम से कम सेक्शन सेकंड में बीस नंबर तो होने होने हैं। अगर बीस नंबर नहीं हुए तो आप ट्रेड मतलब आप कट ऑफ पास नहीं का पार पास नहीं कर पाएंगे, आपको फेल कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं डॉक्यूमेंट से रिलेटेड एक वीडियो बना दूंगा आपको। फिजिकल फिटनेस टेस्ट आपको टेस्ट आपको पता है कि सोलह सौ मीटर मांगा जाता है, बीस स्क्वाट्स अप मांगा जाता है एंड दस पुशअप। रनिंग तो सात मिनट में चल जाएगा, सभी लोग इस रनिंग को पास कर लेते हैं, कुछ ही कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो वीकनेस के कारण नहीं कर पाते हैं। देखो आगे बढ़ने से पहले मैं एक बार फिर से बता देता हूँ कि आप लोग जब ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो एक भी इन्फॉर्मेशन गलत नहीं भरेंगे, अगर गलत भरेंगे तो उसके ज़िम्मेदार आप होंगे। इसे Indian air force, Indian navy, Indian army नहीं कहते हैं, ये कहते हैं INDIAN COAST GUARD, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बहुत सारे कैंडिडेट को आउट करता है। देखो सबसे पहले कैंडिडेट उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट की बात करते हैं, वो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम करते हैं certificate number and serial number में। तो फ्रेंड्स जो सर्टिफिकेट नंबर होता है वो अलग होता है, सीरियल नंबर जो होता है वो अलग होता है, इसे आप लोग गलत बिल्कुल भी मत मरना, ठीक है। तो ये था इस वीडियो में एंड आपको बता भी दिया है, कोई भी डाउट शायद में आपका बचा हो एंड इसके बाद भी मैं INDIAN COAST GUARD के लिए ही वीडियो बनाने वाला हूँ, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड भी वीडियो बना दूंगा अगर आप कहेंगे तो, एंड ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। और इसका जो एग्ज़ाम होगा आपका वो मार्च में होगा, ठीक है, मार्च में, एंड मार्च में आपका एग्ज़ाम होगा। अगर स्टेज सेकंड की बात करें तो मई में आपका आ, मतलब एंड या मिड मई में आपका स्टेज सेकंड होगा। एंड अगर बात करी जाए स्टेज थर्ड यानी कि मेडिकल आपका वो स्टार्टिंग में ही हो जाएगा, सितंबर की स्टार्टिंग में हो जाएगा और आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। जो इसका फाइनल मेडिकल होगा वो I N S Chilka में होगा, उसकी आप लोग टेंशन बिल्कुल भी मत लेना, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको इतना ही बताते हैं, नेक्स्ट वीडियो के लिए भी कुछ रखते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।